भिखारी जो है वो बड़ा आम हो चुका है। अगर आप सिर्फ इंडियन सोशल मीडिया देखें ना, हंस रहे हैं हम पे।
ये बात हो रही है कि क्योंकि जितने बड़े इदारे हैं वहां पर इंडिया की अथॉरिटीज, उनकी यूथ वो रूल कर रहे हैं, सब कुछ जो हो रहा है तो ये तो हमारे दुश्मन की वजह से हो रहा है।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, pakistan की रेटिंग moody's ने और भी नीचे कर दी है, जो उन्होंने ट्रिपल सी माइनस में किया था। तो उसके बाद pakistan के होश उड़ गए हैं। और moody's ने यह भी कहा है कि pakistan को अगर आईएमएफ ने 20 बिलियन डॉलर भी दे दिए तब भी pakistan दिवालिया होने से नहीं बच पाएगा। तो ये सुन के pakistan बहुत ही ज़्यादा रो रहा है और pakistan कह रहा है कि इसके पीछे भी भारत की साजिश है। मतलब कि pakistan कह रहा है कि मोदी जी ने moody's के जरिए pakistan की रेटिंग नीचे करवाई ताकि pakistan में इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाए। तो pakistan यहाँ पे भी सच्चाई को देखना नहीं चाहता और इसे भी pakistan भारत की साजिश कह रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
तो हमारे लिए भिखारी जो है वो बड़ा आम हो चुका है पाकिस्तानियों के लिए। अगर आप इस वक्त इंडियन मीडिया हमारे यहाँ आता नहीं है, अगर आप सिर्फ इंडियन सोशल मीडिया देखें ना, तो वो लोग हंस रहे हैं हम पे। <coughs> उनको समझ आ गई है कि इनके पल्ले कुछ नहीं रहा, ये लोग फारिग हो चुके हुए हैं, हमारे पास पैसे वैसे कोई नहीं है इस पर।
खबर बहुत बड़ी और एक ही खबर जो कि कल रात को आई, और खबर ये है कि moody's की नई रेटिंग आई है और उस रेटिंग में pakistan को मजीद डाउनग्रेड कर दिया गया है। pakistan को कैसे डाउनग्रेड की गई है, pakistan की रेटिंग वो हो गई है सी ए ए थ्री, और इसमें ये बताया गया है कि बहुत खतरा है डिफॉल्ट का भी और काफी कुछ तशवीशनाक सूरत हाल है। आफाक फारूकी साहब, आपकी नजर से ये रिपोर्ट गुजरी, सर ये कहाँ पर आ गए हम और क्या अब क्या होगा?
और देखिए, ये जो आज moody's ने कहा है कि जी अगर इनको अभी बारह तेरह मिलियन डॉलर बिलियन डॉलर मिल भी जाए जून तक, ये सरवाइव भी कर जाए, तो नेक्स्ट ईयर तक फिर इन्हें थर्टी फाइव मिलियन बिलियन डॉलर के पास चाहिए और इनके पास कोई शेड्यूल नहीं है, कहीं से इनकी कोई कमिटमेंट नहीं है। तो डिफॉल्ट का खतरा गुज़िश्ता चार माह से जब से इसहाक डार आए हैं, दुनिया हमें बहुत दिनों से बता रही है। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि सिचुएशन तो आपकी ये है कि आपके पास ज़र मुबादला के ज़खायर ही नहीं है, कोई पैसे ही नहीं है।
अब ये बात हो रही है कि क्योंकि जितने बड़े इदारे हैं वहां पर इंडिया की अथॉरिटीज, उनकी यूथ वो रूल कर रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं। आपने देखा कि अजय बंगा जो है उनको वर्ल्ड बैंक पे भी वो आगे, तो कहा यह जा रहा है कि दरअसल ये जो हम डिफॉल्ट होने के करीब पहुंचे हैं, सब कुछ जो हो रहा है तो ये तो हमारे दुश्मन की वजह से हो रहा है।
कि नाच आए ना आंगन टेढ़ा, तो बात यह है कि हमने अपने तौर पर सब कुछ किया है, अब हम जिसे चाहे इल्जाम देते रहें। हम तो ये भी कहते हैं कि अमेरिका ने हमारा साथ छोड़ दिया। तारीख ये बताती है कि हमने साथ छोड़ा, कि हमने डबल खेला, फतेह मुबीन के नारे लगाए, चाइनीज कैंप में चले गए। आज भी रशिया से पैसों की बुनियाद पे कि जी पैसे से हम गैस खरीद लेंगे और ऑयल खरीद लेंगे। मतलब दुनिया तकसीम हो गई है, आपको कहीं खड़े होना है, इधर या उधर, और जिधर खड़े होंगे उसकी कीमत है, वो आपको पे करनी ही करनी है। तो इस आस्पेक्ट में ये सारी चीजों को देखें, बाकी सब फजूल बातें हैं।
pakistan का मसला आईएमएफ और इन चीजों से हल नहीं होने वाला। आईएमएफ बहुत तीर मारेगा तो एक बिलियन डॉलर दे देगा ना, 1.1 बिलियन डॉलर की किस्त की बात हो रही है। pakistan को इस वक्त 6 बिलियन डॉलर अगले दो महीने में, यानी अप्रैल तक pakistan को 6 बिलियन डॉलर खाली लोन रीपेमेंट और इंटरेस्ट रीपेमेंट में चाहिए। अब सपोज उसमें आपने रीफाइनेंसिंग या रिकंस्ट्रक्शन करके आपने 3 बिलियन डॉलर बचा लिए कि चलें थोड़ा डिफर कर लेंगे कि आप 6 महीने बाद हम दे देंगे, साल बाद दे देंगे, आप आगे बढ़ाएंगे, आगे के लिए बोझ तो बढ़ाएंगे, लेकिन अभी आप बाकी के 3 बिलियन कहां से देंगे? फिर सबसे बड़ी बात, ये बार बार कह रहे हैं कि अब 2 हफ्ते का हिसाब किताब रह गया स्टेट बैंक के पास, अब 3 बिलियन डॉलर का जो फॉरेन रिजर्व है उसमें से 2 हफ्ते में pakistan खत्म हो जाएगा। ये बात हम 2 महीने से सुन रहे हैं। तो लोग कह रहे हैं कि यार ये क्या बेवकूफ बना रहे हो? तो भाई साहब बेवकूफ नहीं बना रहे, 2 हफ्ते का ये कहा जा रहा है कि pakistan के पास इंपोर्ट क्लियर करने का 2 हफ्ते रह गए। pakistan ने पिछले 3-4 महीने से इंपोर्ट बंद कर दिए, कंटेनर क्लियर नहीं हो रहे, एलसीयां खुल नहीं रही। इस तरह मुल्क तो नहीं चलेगा ना।
अभी भुगतना है, ये एंड नहीं है भाई। अगर किसी को ये सोच है कि ये ये चलो ठीक है आईएमएफ से हमें पैसे मिल गए एक इशारिया दो अरब डॉलर, 1.2 बिलियन डॉलर, तो इसके बाद हमारे हालात अच्छे हो जाएंगे, ऐसा नहीं है भाई। हालात मजीद मुश्किल होने, आ, हमें खुद मेहनत करनी चाहिए, खुद कोशिश करनी चाहिए, खुद कमाना चाहिए और खुद खाना चाहिए। आ, हमें दूसरों के पैसों पे, अरब दुनिया के पैसों पे उन्होंने काम किया, दुनिया में अपने आप को मनवाया, आज दुनिया उनकी रिस्पेक्ट करती है। क्या है कि उनकी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है कि दुनिया उनके सामने जो है वो बैठी रहती है और उनके साथ ताल्लुकात बनाती है, उनके साथ कारोबार करती है। तो ये चीज़ हमें सोचनी है कि किस तरीके से छोटे-छोटे जो ममालिक थे उन्होंने अपनी हालत बेहतरी उसमें ले आए, लेकिन अफसोस के साथ हम वही के वही, क्या वही के वही बैठे रहते तो शायद फिर भी बेहतर होता, उससे भी पीछे हम चले गए और पीछे चलते जा रहे हैं।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो मुझे लगा था कि moody's ने जो pakistan की रेटिंग ट्रिपल सी माइनस की है, इससे नीचे pakistan जा नहीं सकता, पर pakistan ने सबको गलत साबित करके pakistan उससे भी नीचे चला गया। तो moody's ने जो pakistan की रेटिंग दी है तो pakistan लगभग दिवालिया हो चुका है। और यहाँ पे pak media ने ही बोला कि pakistan को दुनिया भिखारी समझती है, क्योंकि pakistan भिखारी है।
दुनिया में जाके pakistan भीख मांगता है तो इसे भिखारी नहीं तो और क्या बोला जाएगा। और इसहाक डार ने पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बना के रखा है कि pakistan तो एक इकोनॉमिक सुपर पावर है और ये दुनिया pakistan से जेलस है और इसीलिए दुनिया pakistan के खिलाफ साजिश करती है और इसीलिए pakistan की इकोनॉमी नीचे जा रही है। और मोदी से झूठ बोल रही है कि pakistan दिवाला होने के करीब है और pakistan को अगर आईएमएफ ने 20 बिलियन डॉलर्स भी दिए तो pakistan दिवाला होने से बच नहीं सकता। तो ये सब pakistan की नौटंकी है और ये सब इसहाक डार की वजह से ही हुआ है। इसहाक डार से पहले जो मिफ्ताह इस्माइल थे वो कम से कम इकोनॉमी को स्टेबल रखने की कोशिश कर रहे थे। इसहाक डार ने आके उस पे भी पानी फेर दिया और इकोनॉमी को दिवाला होने के और भी करीब ले गया। और pakistan को अगर आईएमएफ ने जैसे pak media ने कहा 20 बिलियन डॉलर भी दे दिए तो pakistan दिवाला होने से बच नहीं सकता, क्योंकि pakistan को हर साल 33 बिलियन डॉलर चाहिए अगले 3 साल तक। तो pakistan को करीब 100 बिलियन डॉलर्स चाहिए जो pakistan के पास नहीं है और कोई pakistan को देने को तैयार भी नहीं है। तो pakistan दिवाला होने से कैसे बचेगा ये देखने लायक होगा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pak media ने सही कहा कि pakistan को अब अपने पैरों पे खड़ा होना पड़ेगा और दुनिया से भीख मांगना बंद करना पड़ेगा, तभी pakistan की हालत ठीक होगी। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.